ओम स्री गनेशायनमा दोस्तो एस्टो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हर दिक्ष्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 13 जून सौंबार के रासी फल के बारे में कीह दिन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महतपपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मीन रासी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आर्थिक इस्थिति आपके लिए काफी मजबूत रहने वाली हैं और धन प्राप्ती के अच्छे अफसर आज आपको प्राप्त होंगे इसलिए हर तरह से आज सजग रहें कामकाज को लेकर बहतर प्रदसन करने की आज कोशिस करें ताकि आपकी आर्थिक इस्थिति में इजाफा हो सके धन्यधान प्राप्ति के उदेस्यों की आज पूर्ती हो सकती है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो साथी साथ समय आज आज आपके लिए भेतरीन परस्तितियां तैयार कर रहा है दोस्तो आज आप अपने अंदर अदबुद उर्जा वे आत्म विश्वास महसूस करेंगे तथा आपकी कार्रे छमता में भी इजाफा होगा युवा वर्ग को भी कोई मन मुताविक कार्रे बनने से रहत मिलेगी आज दोफैरबाद परस्तितियां आपके पक्ष में बहुती अनुकूल हैं दिन की सुरुआत में ही अपने महत्पपून कार्रों से सम्मंदित रूप रेखा आप बना ले संतान की तरफ से कोई सुब समाचार मिलने से बहुत अधिक रहत आपको मिलेगी दोस्तो कुछ समय से आप अपने अंदर अधभूत परिवर्तन महसूस कर रहे होंगे अंदर छिपी हुई प्रतिवा और नौलिज को पहचाने तथा उसका प्रियोग करें इस समय की की गई महनत के निकट भविस्य में बहुती उचित परिणाम आपको हांसिल होने वाले हैं दोस्तो आज किसी काम में ऐप प्रतियासित लाब की भी इस्तिती बन रही है अपने काम के प्रति एकागर चित रहें इसके लिए कोई छोटी यात्र भी आपको करनी पड़ सकती है विध्यार्तियों को भी किसी कमपटिशन में सफलता मिलने की आज पूरी संभाव ना है दोस्तो इस समय की की गई महनत के उचित परिणाम हासिल करने के लिए करम प्रधान तो होना ही पड़ेगा इसलिए अपनी उर्जा का आप भरपूर इस्तमाल करें अगर प्रॉपर्टी संभन्दित कोई आज आप योजना बना रहे हैं तो आज उसके फलीभूत होने का समय आ गया है जीह दोस्तो आज भाग्य आपके पक्ष में है पिछले कुछ समय से जिन कारों में रुकावटे आ रही थी आज उन कारों का पूरा होने का समय आ गया है आपको अपनी महनत के अनुरूप उचित पैरणाम आज हांसिल होने वाले हैं जिससे आपको काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो परिवारिक विवादों से आज आप बचने का प्रियास रखें और सब के साथ आपसी समंजस बहतर बनाए रखने का प्रियास करें ताकि घर परिवार में शुक शांती समर्दि की प्राप्ती हो और घरेलू विकास संबब हो सके माता पिता का ख्याल रखें किसी भी तरह की समस्य होने पर उनका ख्याल आप विसेश रूप से रखें दोस्तो साथ साथ किसी समय भावुकता और आलस की वज़े से बनते कारों में विगन पढ़ सकता है और कुछ उपलब्दियां भी हाथ से निकल सकती है जिसकी वज़े से आपको भारी नुकसान का सामना करना पर सकता है परन्तु जादा सोच विचार करने से कई उपलब्दियां हाथ से निकल सकती है दोस्तो आए के साथ साथ खर्चों की भी इस्तितियां रहेंगी आप अपनी कोई महत्पपूर्ण वस्तू आज कहीं रख कर भूल सकते हैं या खो सकती हैं इसलिए किसी भी प्रकार की आप लापरवाई ना बरतें दिल की बजाए दिमाग से निर्नेले भविस्ते की चिंता को छोड़कर वर्तमान गति विद्यों पर ध्यान अधिक केंद्रित रखें ऐसा करना आपके लिए अवश्य ही लापदायक साबित होगा कभी कभी आपकी संकालू प्रवर्ती आपके और दूसरों के लिए परेशानी का कारण बन जाती है इसलिए अपने विचारों को सकारात्मक रखना अतियावशक है आज कोई पेमिंट भी आपको करनी पड़ सकती है जिसकी वज़े से आर्थिक इस्तिती थोड़ी कमजूर ह दोस्तों के साथ फैमिली गेट टूगेधर होना तनाव को दूर करके मन प्रफुलित करेगा तथा परिवार के लोग भी खुस रहेंगे दोस्तों साथिसाथ परिवार में कुछ वैचारिक मतवेद भी रहेंगे इसलिए अपने वैस्तम समय में से कुछ समय परिवार के मंदों में सातविक तारखना आवशक है साथ साथ पती पतनी में भावनातमक तथा विश्वास पूर्ण रिस्ता रहेगा जिससे घर परिवार में भी वाता वरण खुसन उमा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाइक केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज वैवसाइक गतिविदियों में छोटी छोटी परिशानियां आ सकती हैं लेकिन कटिन परिश्रम से कारों में आपको अच्छी सफलता प्राप्त होगी नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा रहेगा जिहां दोस्तों आज वैवसाइक गति कि उच्छ अधिकारियों के साथ संबंद खराब ना हो आज का दिन पेमेंट कलेक्शन करने और मार्केटिंग के लिए अती सुब है क्योंकि रुक्वी ही पेमेंट मिलने से आर्थिक समस्याइं हल होंगी नोकरी पेशा वैक्तियों को भी उनके उचित परिश्रम के आदार पर तरकी के योग बन रहे हैं दोस्तों साथ साथ किसी अंजान वैक्ति से अचाना के घनिष्टता होगी और कोई बड़ा ओर्डर भी मिलने की संभावना बन रही है इसलिए अपने वैवसाइक गतिविदियों पर बहुती अधिक एकागर चित रहें नोकरी पेशा वैक्त कोट कचैरी से जुड़े मामलों में भी कोई योजनाएं आप तैयार कर सकते हैं जिससे आने वाले समय में आपको अवस्य ही फायदा मिलेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तों ठकान और कमजोरी आज आपको महसूस होगी इसलि भूस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश हुपाई क्या हैं दोस्तों आज आप इशनान आदीशे निर्वत रहोने के बाद भगवान भूले नात को तिल और जो अर्पित करें और शाति साथ माम मिर्तुन्जय मंतर का 108 बार रुद्राक्ष की मा से जाप करें जा दोस्तों ऐसा करने से भगवान भूले नात बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फोलो की प्राप्ति होंगी और आपके समस्त कारे भगवान भुलेनात के असरवाद से बहुत यासनी से बनते चले जाएंगे। दोस्तो भगवान भुलेनात का असरवाद आपको प्राप्त हो। सचे दिल से कमेंट स्वोक्स में जै बहुलेना तवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद।